जैसे कि मैंने pathan movie देखा, अभी हॉल से निकल रहा हूँ और मुझे पर इतना बता सकता हूँ, मुझे बहुत ही घटिया लगा, बहुत ही घटिया, क्योंकि उनके जो VFX हैं वो पूरी तरह से फालतू लग रहा है यार। सब उसके पता चल रहा है कि ये VFX है, ये तो पहला बात। और दूसरा बात ये है कि जो भी VFX बना रहे हैं अच्छी क्वालिटी के VFX नहीं है और स्टोरी सही घसा पिटा स्टोरी है। एक पाकिस्तान और इंडिया के बीच में ही स्टोरी है और ये दो देश में ही युद्ध चल रहा है और एक परमाणु बमा जैसा है, जैसे कि कोरोना वायरस को इन्हें डमी करके फिल्म बना दिए हैं। और दूसरा मोड से और जाने पहचान एक्टर ले लिए, शाहरुख खान, जॉन और सलमान खान, तीनों को लेकर फिल्म बना दिए। लेकिन फिल्म में उतना कुछ भी दम नहीं था। जो भी दम हम सोच रहे थे कि बॉलीवुड में कुछ ऐसा नया आएगा, लेकिन कुछ भी नहीं है। बस वही पुराना घिसा पिटा स्टोरी लगाए हैं और उसमें सलमान खान को डाल दिए फिल्म हिट होने के लिए, शाहरुख खान को डाल दिए फिल्म हिट होने के लिए, और जन को भी यहाँ पर डाल दिए हैं और कुछ भी नहीं है। बस आप यहाँ पर आओगे फिल्म देखे तो बोरिंग हो जाओगे, बोरिंग हो जाओगे। और उसका नाम जो pathan रखे हैं उनके बारे में बता देता हूँ, जिसके बारे में बहुत ही ट्रोल हो रहा था कि pathan क्यों रखे हैं। उसके वजह यह है कि वो एक मिशन के तौर पर अफ़गानिस्तान में फंस गया था और वहाँ का एक बस्ती के लोग उनको देखभाल किए, उनके अच्छा परवरिश की, उसी के हिसाब से उन वो जो pathan का बस्ती था इसीलिए उनका नाम वो बस्ती वालों ने रख दिए pathan. और फिल्म में ऐसा कुछ भी दम नहीं है। वही वाला जैसे कि एक था टाइगर में आपको देखने के लिए मिला, यहीं पर भी देखने के लिए मिलेगा। बस इतना है कि इसमें परमाणु बम जैसे कोरोना वायरस हुआ है उसी तरह की यहाँ पर वही चीज़ डालकर मसाला डालकर बोल दिए हैं। और बाकी रहा दीपिका पादुकोण का ड्रेस खोलना उनका काम है, हमेशा ड्रेस ही खोलते हैं और कुछ नहीं, बस नंगापन दिखाना उनका काम बन गया है और फिल्म में वही ही किया है। और एक तरफ वो पाकिस्तान की रॉ एजेंट थे, SIS थे, और उसी तरफ हमारा शाहरुख खान जो कि इंडिया का रॉ एजेंट थे, और इनके बीच में प्यार होता है। और वो प्यार जैसे एक था टाइगर में भी हुआ था, इसमें भी हुआ है। और दोनों अपने देश के लिए जान लगा देते हैं। फिर उनको गलतियां महसूस होती है और वो आते हैं, आने के बाद परमाणु बम को कैसे रोकेंगे इसको सोचने लगते हैं, और सोच के बाद युद्ध होता है और जन से टकरार होती है। फिल्म में कुछ नहीं है, सब मास्टरमाइंड जोन ही चलाते हैं और आखिर में उनका ही जीत होता है। लेकिन जैसे कि लास्ट टाइम में जो एंडिंग पॉइंट था, जो टाइम था, उस टाइम के हिसाब से बम को रोकना था, वो सीन बहुत ही ज़बरदस्त किए हैं। और इस सीन के बाद फिल्म सब ताली मारे और ताली के बाद सब बाहर निकल आए। लेकिन स्टोरी में ऐसा कुछ भी दम नहीं है। अगर आप चाह रहे हैं कि एक स्टोरी वाला मूवी, एक ड्रामा वाला मूवी, तो आप कृपया करके फिल्म ना देखें। और अगर ऐसे गोला बारूद का पसंद है, ढिस्म ढस्म का पसंद है, धूमधाम पसंद है और शाहरुख खान का शर्ट खोलने का पोज आपको पसंद है, तो आप जाइए फिल्म देखिए, 150 या फिर 200 रुपया बर्बाद कीजिए और चले आइए। कुछ भी फिल्म में ऐसा नहीं है जो कि आप बच्चों को लेकर तो कभी भी मत जाओ। जैसे कि एक सीन हुआ था, जैसे कि बेशरम का सीन, तो बच्चा लोग भी वहाँ पर देखने के लिए आए थे और उन्होंने बहुत सारे रति बात की यार कि ये क्यों नंगा हो रहा है, क्यों ड्रेस खुल रहा है, ऐसा बात बोल रहे थे। तो बच्चा के ऊपर भी ये प्रभाव पड़ रहा है। तो मैं बताऊंगा बच्चा को लेकर मत आइए, और अगर बच्चा को देखना है तो नेटफ्लिक्स में आप दिखा सकते हैं। ज़्यादातर फिल्म में जॉन, जो कि एक विनायक के रूप से दिखेंगे जॉन, लेकिन इनके खलनायक बनने का एक वजह है, वो है इंडिया रो, जिसमें वो काम कर रहे थे, बेहतरीन सोल्जर थे। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि दुश्मन ने उनके परिवार को लेकर बंदी बना दिए और फिर उनको गवर्नमेंट को मांगे कि मुझे 10 लाख दे दो या फिर 10 करोड़, याद नहीं है, लाख या करोड़। उसमें गवर्नमेंट ने मना कर दिया, हम ऐसा पैसा नहीं दे सकते, हमारे पास फंडिंग नहीं है। और उसके बाद उन्होंने गर्भवती उनका पत्नी को वहीं पर मार दिया है। और तब से ये ठान लिया कि मैं इंडिया को बर्बाद करूंगा, और बर्बाद करने के लिए तैयार हो गया जॉन। और उसी के साथ वो खलनायक बन गया है और वो भी एक इंडिया का रॉ एजेंट था। लेकिन बाद में ये खलनायक कैसे बना, ये इंटरेस्टिंग बात था। और जैसे कि उसको पता चला शाहरुख खान को कि ये रॉ एजेंट था, वो भी हैरान हो गया और इस दोनों के बीच में लड़ाई हुई। बस उतना ही, फिल्म ज़्यादा बेहतर नहीं हुआ है। बहुत बहुत धन्यवाद। जिस।